Namaskar doston, मैं हूं गजेंद्र। दोस्तों आज का जो video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के video में मैं आपको बताऊंगा apron kaise banaya jata hai, उसकी कटिंग कैसे की जाती है एंड स्टिचिंग किस तरीके से की जाती है। दोस्तों बहुत बारीकी से मैं video बनाऊंगा, एक एक चीज़ को detail में explain करूंगा। आपको video पसंद आता है हमारा तो आप हमारी video को अभी like कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर बनाकर डालता रहता हूँ। अब मैं आपको बता देता हूँ, कुछ व्यूवर्स को नहीं पता apron किसे कहते हैं। साइड में आप देखिए एक फ़ोटो आपको नज़र आ रहा है, एक महिला ने कपड़ा लगाया हुआ है अपने Suit के ऊपर। ये कपड़ा हम जब लगाते हैं जब हम किचन में काम करते हैं। इस कपड़े को लगाने से होता है कि हमारी जो ड्रेस होती है वो गंदी नहीं होती, सिर्फ कपड़ा गंदा होता है तो हमारी ड्रेस गंदी होने से बच जाती है। तो यही मैं आज आपको बनाना बताऊंगा। एक मीटर मेरे पास में कपड़ा है। अब सबसे पहले मैं क्या करूँगा, जो ब्राउन वाला जो कपड़ा है दोस्तों इसे यहाँ से कर लूँगा अलग। ये देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको, जो ब्लैक वाला है सिर्फ इसी में से बनाएंगे हम इस तरीके से। अलग करने के बाद क्या करना है, इस कपड़े को इस तरीके से डबल फोल्ड करना है सिंपली। ये देखिए, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके नीचे बिल्कुल एक सीधा निशान लगाना है इस तरीके से, क्योंकि छोटा बड़ा इसकी कटिंग करेंगे। और एक निशान लगाना है इसके एक से डेढ़ इंच ऊपर, क्योंकि हम इसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस निशान पे से मैं करूँगा इसकी कटिंग। ये देखिए दोस्तों, अब क्या करना है, इसको इस तरीके से रखना है नीचे, और ये वाला जो निशान है यहाँ से रखनी है हमें इसकी लंबाई apron की। जो मैं लंबाई बना रहा हूँ दोस्तों इसकी, वो मैं बना रहा हूँ तीस इंच। आपको सिंपली क्या करना है, इस वाले निशान से मेजर करना है। ये देखिए तीस इंच इस तरीके से, और बिल्कुल आपको सीधा यहाँ पर निशान लगा लेना है। ये निशान लगाने के बाद दोस्तों क्या करना है, एक निशान आपको इसके दस इंच नीचे लगाना है। इस निशान को मैं बड़ा कर लेता हूँ। ये वाला निशान लगाने के बाद क्या करना है, आपको यहाँ से इसके ऊपर साढ़े छः इंच पर एक निशान लगाना है इस तरीके से, ठीक है दोस्तों। और एक निशान आपको यहाँ पे लगाना है साढ़े छः इंच पर ही, ठीक है। इस निशान को इसमें मिला देना बिल्कुल सीधा इस तरीके से, ये देखिए, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं हम apron की चौड़ाई की, कि हमें जो apron है उसकी चौड़ाई कितनी रखनी है। अमूमन जो apron होते हैं दोस्तों उनकी चौड़ाई होती है बीस से इक्कीस इंच, ठीक है। तो इसकी जो चौड़ाई मैं रखूँगा इक्कीस इंच और इक्कीस का हाफ बनेगा साढ़े दस। तो आपको सिंपली क्या करना है, ये देखिए साढ़े दस तो इसका टोटल चौड़ाई होगी, ठीक है। और एक इंच मैं एक्स्ट्रा ले रहा हूँ क्योंकि मैं साइडों से फोल्ड करूँगा, यानी टोटल साढ़े ग्यारह इंच। ये देखिएगा साढ़े ग्यारह इंच इस तरीके से लेना है। इस निशान को बिल्कुल सीधा लगा देना है इस तरीके से, ये देखिए। यह निशान लगाने के बाद क्या करना है, ये वाला जो निशान है यहाँ पर आपको एक तिरछा निशान लगाना है इस तरीके से, ये देखिए। और क्या करना है दोस्तों, जैसे आर्मोल में गोलाई देते हैं सेम आपको इस तरीके से गोलाई देनी है, ये देखिए।
और इस निशान में मिला देना है। मैं निशान थोड़ा डार्क कर देता हूँ। अब दोस्तों क्या करना है, इसकी करनी है कटिंग, और जो कटिंग हम करेंगे इस निशान के हाफ इंच ऊपर से करेंगे। तो दोस्तों apron की कटिंग तो हो गई है। अब मैं करूँगा इसके पॉकेट की कटिंग, और पॉकेट की कटिंग करने के इस तरीके से, ये देखिए ये वाला जो कपड़ा है इसमें से मैं पॉकेट बनाऊंगा। पॉकेट की जो मैं डीपनेस रखूंगा दोस्तों वो मैं रखूंगा आठ इंच, और जो चौड़ाई रखूंगा वो रखूंगा दस इंच। तो आठ की जगह आपको लेना है दोस्तों नौ इंच, क्योंकि ये फोल्ड भी होगा हमारा आधा आधा इंच अंदर की तरफ। तो नौ इंच पे इस तरीके से निशान लगाना है, और चौड़ाई दस की जगह मैं लूँगा ग्यारह इंच, क्योंकि हाफ हाफ इंच फोल्ड होगा। तो सिंपल ही आपको एक कपड़ा कट कर लेना इस तरीके से। ये हमारा सिंपल पॉकेट हो गया। और ये वाला जो कपड़ा है दोस्तों इसमें से मैं बनाऊंगा स्टेप। स्टेप इसमें लगेंगे तीन, दो साइडों में और एक नेक में। नेक में दोस्तों जो स्टेप लगेगा उसकी जो लंबाई होगी वो होगी चौबीस इंच, और जो साइडों में जो लगेंगे उनकी जो लंबाई होगी वो होगी बीस बीस इंच। ठीक है, लंबाई बता रहा हूँ मैं आपको स्टेप की। और जो स्टेप की चौड़ाई बनाएंगे दोस्तों हम वो बनाएंगे एक इंच। अब सिंपली क्या करना है, यहाँ से आपको ढाई इंच की चौड़ाई के तीन स्टेप कट कर लेने हैं। तो दोस्तों देखिए तीन स्टेप मैंने कट कर लिए हैं, एक ये रहा और दो ये रहा। जो ऊपर के जो मैंने स्टेप कट किए हैं दो, ये मैंने कट किए इक्कीस इंच के, क्योंकि हाफ इंच अब इसको हम अटैच करेंगे वहाँ चला जाएगा और हाफ ऊपर से फोल्ड हो जाएगा। और नीचे वाला जो स्टेप है इसको भी मैंने एक इंच बड़ा लिया, ये देखिए पच्चीस इंच का रखा है, क्योंकि हाफ इंच इधर से और हाफ इंच इधर से जाएगा। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टेप बनाना है। स्टेप किस तरीके से बनाना है मैं आपको मशीन पे बताता हूँ। तो देखिए स्टेप को कैसे बनाना है, सबसे पहले इसे ऐसे फोल्ड करना है, ये देखिए, और बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है आपको। उसके बाद क्या करना है, ये वाला जो कपड़ा है इसे ऐसे फोल्ड करना है एक बार, और ऊपर वाला ऐसे फोल्ड करना है इस तरीके से, और सिंपली इस तरीके से फोल्ड करना है और किनारे पे आपको सिलाई लगानी है। इस तरीके से ऐसे फोल्ड करना है इसे दोस्तों, देखिएगा ऐसे ऐसे, और पूरे स्टेप में सिलाई लगानी है। तो दोस्तों देखिए ये स्टेप हमारा बन गया है। जिस तरीके से मैंने एक स्टेप बनाया है ऐसे ही आपको तीन स्टेप बना लेने हैं। तो दोस्तों देखिए तीनों स्टेप मैंने बना लिए हैं। अब मैं आपको बताऊंगा पॉकेट कैसे बनाना है। तो दोस्तों देखिए पॉकेट का कपड़ा है, अब इसे कैसे फोल्ड करना है, इसको इस तरीके से देखिए, एक बार ऐसे फोल्ड किया और एक बार ऐसे फोल्ड किया। इसी तरीके से आपको चारों तरफ से फोल्ड करना है। देखिए मैं फोल्ड किस तरीके से करता हूँ। हम जब यहाँ पहुँच जाएंगे उसके बाद में इसे ऐसे फोल्ड करना है और इसे ऐसे करना है।
ठीक है। तो दोस्तों पॉकेट बन गया है हमारा और तीनों स्टेप बन गए हैं। अब आपको क्या करना है, ये जो apron था ये देखिए नीचे से जो मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था, सिंपल ही आपको सबसे पहले क्या करना है, इसे इस तरीके से रखना है और इस तरीके से फोल्ड करते हुए बिल्कुल सीधी एक सिलाई लगानी है। तो दोस्तों देखिए मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। अब आपको क्या करना है, ये देखिएगा, ये इसका ऊपर का हिस्सा है और ये नीचे वाला हिस्सा है, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ दोस्तों, आपको जो मैंने साइड से एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था ना उसे फोल्ड करना है। और उसे फोल्ड किस तरीके से करना है, आपको कोई भी एक कोना पकड़ना है। जैसे मैं ये वाला कोना पकड़ लेता हूँ, हाफ इंच इस तरीके से फोल्ड करना है, थोड़ा जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से, और हाफ करना है इस तरीके से। ऐसे आपको पूरा फोल्ड करते हुए सिलाई लगानी है इसके अंदर इस तरीके से, ठीक है। जब आप यहाँ पहुँच जाओगे उसके बाद में इसको ऐसे फोल्ड करना है हाफ इंच और इस तरीके से पूरे महीने की तीनों तरफ सिलाई लगानी है, दोनों तरफ साइड में और एक ऊपर। ये सिलाई मैं आपको मशीन पे लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए इसे ऐसे फोल्ड किया और ऐसे किया, हाफ इंच और सीधी सिलाई लगानी है। जब ये आर्मोल साइड पहुँच जाते हो तो ऐसे करना है इसे इस तरीके से और फिर ऐसे करना है। ये देखिए दोस्तों मैंने जो ऊपर से एक्स्ट्रा लिया था अब ये यहाँ पे इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए चारों तरफ मैंने सिलाई लगा ली है। ये इसका अंदर वाला हिस्सा है, ठीक है, और ये बाहर वाला हिस्सा है इस तरीके से। अब सिंपल क्या करना है, इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करना है ऐसे, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर सेंटर में आपको इस तरीके से प्रेस कर लेना है ताकि इसके अंदर एक क्रीज बन जाए, ठीक है। ये बराबर होना चाहिए। क्रीज बनने के बाद क्या करना है, बिल्कुल सीधा आपको निशान लगा देना है। मुझे क्रीज नज़र आ रही है दोस्तों इस तरीके से, ये देखिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर से यानी कि ऊपर से 10 इंच की दूरी पर एक निशान लगाना है इस तरीके से, ये देखिए यहाँ से, ठीक है दोस्तों। उसके बाद जो हमने पॉकेट बनाया था वो आपको उठाना इस तरीके से। अब क्या करना है, पॉकेट को इस तरीके से फोल्ड करना है, ये देखिए एक निशान यहाँ लगाना है सेंटर में और एक लगाना है यहाँ पर सेंटर पे इस तरीके से, ठीक है। अब पॉकेट कैसे अटैच करनी है, ये वाला जो सेंटर का निशान है ये यहाँ इस तरीके से होना चाहिए और नीचे वाला मिलना चाहिए इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों ये पॉकेट बिल्कुल एकदम सेट है इस पर। अब आपको क्या करना है, पॉकेट में यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है या फिर यहाँ से कर सकते हो इस तरीके से। इस तरीके से आपको तीन तरफ सिलाई लगानी है। यदि आपको थोड़ा लगता है कि भाई हमारा पॉकेट इधर उधर सरक सकता है तो आप पहले इसमें हाथ से कच्चा कर सकते हो या फिर एक सेफ्टी पिन का भी यूज कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए मेरे पास में एक साड़ी वाली पिन है, इसको मैं इस तरीके से लगाता हूँ इसके बीच में, इस तरीके से, और ऐसा सेट कर देता हूँ। अब इससे होगा क्या दोस्तों, जो हमारा ये पॉकेट है हिलेगा नहीं, फिक्स हो गए इस तरीके से। अब सिंपली यहाँ पे सिलाई स्टार्ट करूँगा इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से यहाँ पे सिलाई लगा लूँगा। दोस्तों जब इस तरीके से मैं इसके अंदर सिलाई लगा लूँगा उसके बाद क्या करना है कि हल्का सा टाँका लगाना है आपको सेंटर में। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से। इससे हो गया क्या दोस्तों, एक पॉकेट ये बन जाएगी और एक ये बन जाएगी। हम पॉकेट इसलिए लगाते हैं, कोई छोटा मोटा आइटम होता है जैसे माचिस हो गया तो उसको हम इसके अंदर रख सकते हैं इजीली इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों, मैं सिलाई का धागा काट देता हूँ। ये देखिए एक ये हो गई और एक ये हो गई। तो दोस्तों देखिए पॉकेट मैंने लगा लिया है, बनकर कंप्लीट है ये। सिर्फ इसके अंदर एक काम बाकी रह गए, स्टेप्स लगाना, ठीक है। वो लगाने किस तरीके से मैं आपको बता देता हूँ। जो छोटे वाले स्टेप थे हमारे दो, वो तो लगेंगे यहाँ पर, एक लग जाएगा यहाँ पर इस तरीके से। इसको सिंपल इसके नीचे रखूँगा इस तरीके से और यहाँ से स्टिच कर दूंगा मैं इसे। और एक ये वाला है, इसको यहाँ इसके नीचे रखूँगा और यहाँ पे सिलाई लगा दूंगा। तो दो तो यहाँ पे लग जाएंगे साइडों में, ठीक है। इनका काम हो गया ख़त्म। अब एक जो स्टेप बड़ा वाला था वो लगेगा यहाँ पर ऊपर। ये किस तरीके से लगेगा, एक इस तरीके से लगाना है, ये देखिए इस तरीके से, और इसके अंदर बल ना हो कोई, ध्यान से। दूसरा वाला जो पार्ट है इसके नीचे इस तरीके से रख देना, ये देखिएगा। और सिंपली यहाँ पे पक्की सिलाई लगा लेनी है। तो स्टेप लगाना बहुत सिंपल है, एक सिलाई इधर, एक इधर और एक यहाँ पे। जब इस तरीके से चला जाएगा यहाँ पे लग जाएगी और एक लग जाएगी यहाँ पर। तो सिंपल स्टेप मैं लगा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको उसका फाइनल लुक दिखाता हूँ। दोस्तों ये देखिएगा, दो स्टेप्स मैंने यहाँ पे लगा दिए हैं और एक लगा इस तरीके से। तो दोस्तों apron बनकर कंप्लीट है और इसको वेयर करना बहुत सिंपल है। ये गले में डल जाएगा और ये दो स्टेप्स हमारे पीछे की तरफ बन जाएंगे। ये देखिए दोस्तों। तो दोस्तों आज की video सिर्फ इतनी ही थी। मैं उम्मीद करता हूँ video आपको बहुत पसंद आई होगी, कुछ नया सीखने को मिला होगा। यदि video आपको हमारी पसंद आती है तो आप हमारी video को लाइक कीजिएगा एंड कमेंट कीजिए। यदि आपको कुछ भी डाउट है, कुछ पूछना है तो मुझे कमेंट कर सकते हो। मैं हर कमेंट के रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.